Hello friends, knowledge runner में आप सभी का स्वागत है। आज की कहानी एक प्यारी सी बच्ची की कहानी है, जो निश्चित ही आपके दिल को छू जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। एक प्यारी सी नन्ही रूपा, जो मोहल्ले के सभी लोगों की चहेती, सभी के दिलों की धड़कन थी, जो आज लाइट की झिलमिलाती रोशनी के नीचे बैठी अपने विचारों के समंदर में गोते लगा रही थी। दीपावली के पहले कितना दौड़ भाग उछल कूद करती, अपने माता पिता को दिए गमले घड़े बनाने में मदद करती थी। लेकिन कुछ दिन पहले ही स्कूल से आते हुए एक रोड एक्सीडेंट में रूपा के आंखों की रोशनी ही चली गई थी। चुलबुल सी प्यारी सी मासूम रूपा इस बार दीपावली के त्यौहार के लिए कोई तैयारी नहीं कर पा रही थी और मन महसूस कर चुपचाप बैठी थी, जिसके कारण मोहल्ले में भी उदासी छाई हुई थी। दूर बैठी उसकी माँ चंपा ने उसे एक नज़र देखा तो उसका मन भर आया। आंखों से दो बूंद आंसुओं के लुढ़क कर गाल पर आ गए कि इस फूल सी बच्ची की आंखों की रोशनी छीनकर ईश्वर ने न जाने कैसा बदला लिया है। और चंपा आने वाली दिवाली के लिए दिए बनाने के लिए जुट गई। बीस दिनों के बाद ही दिवाली थी। वह ज़्यादा से ज़्यादा दिए बनाकर बेचना चाहती थी ताकि वह रूपा की आंखों के ऑपरेशन के लिए पैसे जोड़ सके। उसने घर के किसी भी सदस्य के लिए नए कपड़े या नया सामान नहीं खरीदा था। अगले दिन उसके पति ने कहा, चंपा, अब हमारी रूपा देख पाएगी। मोहल्ले के सारे लोगों ने दिवाली पर मिट्टी के दिए जलाकर और घर पर ही मिठाई बनाकर त्यौहार मनाने का फैसला लिया है। नए कपड़े, मिठाई, पटाखों के पैसे बचाकर सबने रूपा के ऑपरेशन के लिए पैसे दिए हैं। तीन दिनों के बाद रूपा का ऑपरेशन हुआ और दिवाली से पहले ही रूपा के आंखों की पट्टी खुल गई। अब वह देख सकती थी। पूरा मोहल्ला अब उसकी आंखों की रोशनी की चमक से नहाया हुआ था। लोगों के उत्साह का ठिकाना नहीं था। वे रूपा को भर भर कर आशीर्वाद दे रहे थे, तुम जियो हजारों साल। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि यदि कोई वास्तव में ज़रूरतमंद है तो उसे दिल खोल कर मदद कीजिए, जिस प्रकार रूपा के मोहल्ले वालों ने रूपा की मदद की। तो दोस्तों, आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और यह कहानी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए, और आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इसी प्रकार के मोटिवेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, bye, thanks for watching.